हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपने kitchen में लेके आए हैं बैगन की बहुत ही यूनिक सी रेसिपी। Baigan ka bharta, बैगन की मसाले वाली सब्ज़ी और Baigan ka bharwa तो आप कई बार खाए हैं, खाए ही होंगे, लेकिन एक बार इस तरह से आप जब Baigan ki sabji बनाकर खाएंगे ना, सच में आप इसका स्वाद नहीं भूल पाएंगे। जो भी खाएगा आपकी तारीफ़ ही तारीफ़ करेगा। और इस रेसिपी को हम आपको अपने kitchen में स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं कि इस रेसिपी को कैसे बनाना है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और अपना एक्सपीरियंस भी हमारे साथ शेयर करिएगा। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। Welcome back to my channel. सबसे पहले हमने यहाँ पे ले लिया बैगन। हमने बड़े साइज़ वाला बैगन लिया था, एक किलो में चार पीस आए थे, तो मैंने यहाँ पे दो पीस की सब्जी बना रखी है। तो हमें सबसे पहले बैगन को कट करना है। बैगन को हमें बारीक बारीक नहीं कट करना है, इस तरह से हम बड़े बड़े पीसेस में कट कर लेंगे। पहले आप अगर चाहे तो आधे में से कट कर लीजिए, फिर उसमें से पीसेस कर लीजिए। तो ये काफ़ी जैसे भरता वाला बैगन होता है ना, उस तरह का बैगन था। इसका बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। तो अब इसमें हम जब इसकी पीसेस कर लेंगे ना, फिर इस तरह से हम इसमें बीच में छोटे छोटे पीसेस करेंगे, चीरा लगाएंगे। जिस तरह से हम लोग पके हुए आम खाते हैं ना, उस तरह से हमें इस पर चारों तरफ से इसको कट का निशान लगा देना है इस तरह से। तो यहाँ पे मैं सारे बैगन को कट कर लूँगी। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि हमारी जो भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। और इस रेसिपी को आप बहुत ही आराम से और मतलब बहुत ही अच्छे से बना के रेडी करने वाले हैं। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो हमने यहाँ पे सारे बैगन को कट कर लिया। अब इसे हम एक प्लेट में उठा के रख देंगे। अब इसके लिए हमें बनाना है एकदम सीक्रेट मसाला। तो यहाँ पे हमने एक बाउल में ले लिया है डेढ़ चम्मच के करीब धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच के करीब हम यहाँ पे लिए हैं कश्मीरी लाल मिर्च, इससे जो है ना सब्जी का बहुत अच्छा सा कलर आएगा। आधा चम्मच हमने ले लिया है गरम मसाला और आधा चम्मच ले लिया हमने यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे अमचूर पाउडर। अब इन सब चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा नमक, मतलब कि जितना हम सब्जी में नमक डालेंगे ना उसका आधा नमक यहाँ पे अभी हमें डालना है। अब इसको भी अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है। अब हमें बैगन को लेना है और इस पर हम चम्मच से इस तरह से मसालों को डालेंगे और इसके जो पीसेज हमने बना रखा है ना, मसालों को हम इस तरह से इस पर हम लगाएंगे कि मसाले जो है ना उन सारी पीसेज के अंदर भी चला जाए। इससे क्या होगा कि जैसे कभी होता है ना बड़े साइज़ का बैगन बनाओ तो उसमें ऊपर से तो मसाले मसाले लगे रहते हैं और अंदर से पानी पानी सा टेस्ट आता है, तो वैसा टेस्ट नहीं आएगा। तो इसी तरह से हम जितने भी बैगन के पीसेज हैं ना, सारे पीसेज पे इस तरह से हम उंगलियों से रब करते हुए इसको लगा लेंगे सारे मसाले। तो चलिए लगा लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने सारे पीसेज में मसाले लगा लिए हैं बहुत ही अच्छी तरह से, ये देखिए।
अब इसे हम रख देंगे साइड में। अब हमें गैस पे रखना, और ये जो बचे हुए मसाले ना, इसको भी हम रख लेंगे। अब गैस पे हमने रख लिया है एक तवा, उस पर हमने एक चम्मच के करीब डाल दिया है सरसों का तेल। सरसों के तेल में इसका बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। तेल गर्म हो जाने देंगे हम यहाँ पे। जब तेल गर्म हो जाएगा तो इसके बाद हमें जो है ना बैगन के जो कट वाले पीसेस मसाले वाले हैं ना, उसको हमें ऊपर साइड रखना है और जिस साइड मसाले नहीं लगे हैं उसे हम तवे पे रखेंगे नीचे की साइड मतलब मसाला वाला हिस्सा ऊपर होना चाहिए और जिस तरफ़ मसाला नहीं लगा है वो वाला हिस्सा नीचे रहना चाहिए। अब इसे हम कवर करके इसको जो है एकदम लो फ्लेम पे थोड़ा पकाएँगे दो से तीन मिनट के लिए। देखिए, नीचे का हिस्सा काफ़ी सॉफ्ट हो गया है तो अब इसको हम क्या करेंगे ना, सारी पीसेस को इस तरह से हम पलट देंगे। इसमें हमें हमें एक्स्ट्रा ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है। अब इसी तरह से हम तवे को घुमा देंगे साथ ताकि जो मतलब कोई भी ऑयल किनारे पे लगा हो वो फिर से बैगन में अच्छी तरह से लग जाए। फिर दो से तीन मिनट तक इस साइड भी हम इसको पका लेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे बैगन काफ़ी सॉफ्ट हो गया है मतलब आधा से ज़्यादा यहाँ पे कुक हो गया है बैगन हमारा। तो अब इन सारे बैगन को हम उठा के एक प्लेट पे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे क्या था कि दो पीस हमारे जो बैगन बच गए थे वह तवे पे नहीं आए थे। तो मैं यहाँ पे उन दोनों बैगन को भी रख के तवे पे उसको भी मैं इसी तरह से थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। तो चलिए इस पीसेस को भी हम यहाँ पे फ्राई कर लेते हैं। सब्ज़ी हमारी बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। आप इसको ज़रूर ट्राई करिए मेरे कहने पे एक बार और फिर अपना एक्सपीरियंस भी हमारे साथ शेयर करिए। तो यहाँ पे जो बाकी के भी बैगन थे वो भी हो गए फ्राई। अब हमने गैस पे रखा है दूसरी कढ़ाई। कढ़ाई में डाल दिया दो से ढाई चम्मच के करीब तेल। तेल गर्म होने के बाद आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई और आधा चम्मच यहाँ पे हम डाल देंगे हींग। जब जीरा और राई चिटकने लगे ना तब यहाँ पे हम डाल देंगे हींग। हींग डालने के बाद यहाँ पे हमने डाल दिया दो तीन तेज पत्ते और बारीक कटी हुई दो प्याज। मीडियम साइज़ के दो प्याज, अगर बड़ी साइज़ की हो तो एक ही प्याज है यहाँ पे आप डालिए। अब इसको हम भून लेंगे, प्याज को जो है हल्का हल्का ब्राउन कर लेंगे। ये देखिए प्याज को जो इस तरह से ब्राउन हो गया है। अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। पेस्ट डालने के बाद भी हम इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे बीस से पच्चीस सेकेंड तक। फिर उसके बाद हम यहाँ पे दो टमाटर, बड़े साइज़ के टमाटर थे, उसके हमने प्योरी बना रखी थी, उसे भी हम यहाँ पे डाल देंगे। तो ये देखिए टमाटर को हमने एक से दो मिनट के लिए भून लिया है। उसके बाद अब हम यहाँ पे डाल देंगे जो बचे हुए मसाले थे ना हमारे, वही मसाले हम यहाँ पे ऐड करने वाले हैं। अब मसालों को डाल के हम अच्छी तरह से करेंगे मिक्स। मिक्स करने के बाद अब यहाँ पे हमें क्या करना है, डाल देना है थोड़ा नमक स्वाद अनुसार। थोड़ी सी हमने यहाँ पे डाल दी है कश्मीरी लाल मिर्च। अगर आपको तीखा और खाना है तो आप यहाँ पे और एक्स्ट्रा मतलब लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं।
तो मैंने यहाँ पे कश्मीरी मिर्च ही डाली है, लाल मिर्च, ताकि इसमें कलर अच्छा आए। तो यहाँ पे मसाला हमारा बहुत ही अच्छी तरह से भुन गया आप देख सकते हैं कलर कितना अच्छा ही आया है। सारे तेल जो है मसाले से अलग हो गए हैं। अब यहाँ पे मैं आधा गिलास के करीब डालूँगी पानी, मिक्सर जार में ही डाल के हमने आधा गिलास यहाँ पे डाल दिया है पानी। ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि ये जो सब्ज़ी होती है ना, ग्रेवी के साथ नहीं अच्छा लगता है, बस मसालेदार बैगन पे मसाला लगा हुआ होना चाहिए। तो अब इसे हमें क्या करना है ना, कवर कवर के इसको बॉईल होने तक हमें इसको पकाना है। तो चलिए हमने मसालों को खूब अच्छी तरह से मिक्स कर दिया और इसको हम कवर करके एक से दो मिनट के लिए हम इसको पका लेंगे ताकि जो हमने एक्स्ट्रा पानी डाल रखी है वो भी अच्छी तरह से पक जाए। तो ये देखिए पानी भी हमारा बहुत अच्छी तरह से पक गया है। अब इसे हम एक बार फिर से चला देंगे अच्छी तरह। फिर इसके बाद हमें यहाँ पे जो हमने बैगन फ्राई करके रखे हैं ना, वो सारी पीसेज इसमें एक एक करके डाल देना है। बैगन हमारा पहले से ही कुक हो गया तो इसे हमें ज़्यादा देर पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो बैगन को डालने के बाद भी हम इसे कवर करके एक से दो मिनट के लिए रख देंगे। दो मिनट बाद हमने कवर को हटाया और इसे हमें क्या करना है, इसमें मैंने डाल दी है हरी मिर्च। हरी मिर्च में थोड़ा सा कट का निशान लगाइए, फिर उसके बाद मिर्च इसमें डालिए। इससे क्या होता है, जब आप इस मिर्च को खाएँगे ना तो जैसे लगेगा कि अचारी मिर्च होता है ना, उसका टेस्ट आने वाला है। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच हरी मिर्च डाल दी है, फिर इसको हम कवर करके वापस से दो मिनट के लिए हम इसको पकाने वाले हैं, वो भी एकदम लो फ्लेम पे। तो यहाँ पे ये देखिए, बैगन हमारा बहुत ही अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है और मसाले अभी हमारे जो है काफ़ी अच्छे हैं, ऐसा नहीं है कि मसाला जल रहा है। तो आप इसे बीच बीच में एक आध बार चलाते भी रहिए। और सब्ज़ी हमारे यहाँ बन गई, फिर वापस से मैंने इसको कवर कर दिया दो मिनट के लिए। ये देखिए, मसाला और बैगन बहुत ही अच्छी तरह से पक गया है, इसमें किनारे किनारे से ऑयल लग गई है। अब इसमें हमें डाल देना है बारीक कटी हुई फ्रेश हरी धनिया। इससे क्या होता है ना, सब्ज़ी का तो स्वाद ही गजब का हो जाएगा। अब इसे भी हम डाल के रख दिए थे दो मिनट के लिए ऐसे ही गैस बंद करके। तो चलिए अब हम सब्ज़ी को सर्व कर लेते हैं। सब्ज़ी में हमारे बहुत ही ज़बरदस्त कलर आ गया है, बहुत अच्छा सा टेस्ट भी आया है और ज़बरदस्त खुशबू भी पूरे घर में फैल गया है। किसी को मतलब पता ही नहीं चलने वाला है कि ये बैगन की रेसिपी है। तो हमने इसको सर्व भी कर लिया है। ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पे। मैं इसको आपको जो है ना चम्मच से कट करके भी दिखाऊँगी। एकदम सॉफ्ट हो गया। ऐसा नहीं है कि बैगन हमारा यहाँ पे कुक नहीं हुआ है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी यहाँ पर बैगन की रेसिपी हमारी बन के रेडी हो गई है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। आपके घर कोई गेस्ट आता है ना तो उसको पक्का ज़रूर बना के खिलाइए। जो भी खाएगा ना वो इसकी रेसिपी आपसे ज़रूर पूछेगा कि आपने इसको किस तरह से बनाया हुआ है। तो अगर आपको हमारी ये बैगन की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, बेल आइकन की घंटी को प्रेस करिए और हो सके तो आप इसे शेयर भी करिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी को ढेर सारा थैंक यू.